आज की तारीख में लोगों के नज़रों में उनका वैल्यू गिर चुका है, उनकी विश्वसनीयता, लेकिन उनका नशा फाड़ दिया KCR Bihar आकर के। नीतीश कुमार जी खास करके उनका राजनीतिक जो होता है वो आज की तारीख में लोगों के नज़रों में उनका वैल्यू गिर चुका है, उनकी विश्वसनीयता गिर चुका है और वो निकल के गए प्रधानमंत्री बनने के लिए। और अंदर खाने से बात आ रही है RJD के यहाँ से कि लालू जी के साथ इनकी यही बात हुई कि 2000 जो 22-23 में 23-24 का बजट होगा, वो 23-24 के बजट को पेश करके हम छोड़ देंगे और प्रधानमंत्री के लिए निकलेंगे। बोल तो दिया, लेकिन उनका नशा फाड़ दिया KCR Bihar आकर के कि Bihar में वो सोच रहे थे कि KCR उनके लिए आ रहा है कि उनका नाम घोषित करेगा, ये सोच रहे थे KCR KCR इनके नाम को प्रस्तावित करेगा। और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का मैंने देखा, वो दृश्य आप लोगों ने जो देखा, वो लग रहा था कि दोनों KCR उनके जैकेट को खींच रहा है। तो नीतीश कुमार का नाम आज कोई नहीं ले रहा है। अब वो सोच रहे हैं, उनके पार्टी की ओर से बयान आया कि 2025 में देखा जाएगा कि कौन मुख्यमंत्री होगा, विधायक तय करेगा। वो तो तय इन्होंने कर लिया, सौदेबाजी, तय नहीं सौदेबाजी, कि मैं आपके साथ मिलकर के चुनाव लड़ूंगा और देश में मैं घूमूंगा। नीतीश कुमार की ये अंतिम राजनीतिक यात्रा होगी, राजनीतिक यात्रा नहीं होगी। जैसे बुढ़ापे में लोग तीर्थ यात्रा करते हैं, अब ये तीर्थ यात्रा करने के लिए निकले। तेजस्वी को अगर नहीं सौंपे तो तेजस्वी इनको रातों रात गद्दी पलट कर देंगे। राहुल गांधी जी की यात्रा जो आज उन्होंने ट्वीट किया है, जैसा कि पत्रकारों ने मुझे दिखाया कि हम यात्रा किए BJP आरएसएस जो हर सेक्टर में पार्लियामेंट से लेकर के पत्रकार तक पर कब्जा कर लिया है, उसी को ध्वस्त करने के लिए हम निकले या उसको तोड़ने के लिए। मुझे लगता है कि राहुल गांधी जी को खुद नहीं मालूम पड़ रहा है कि मैंने 3600-3700 किलोमीटर क्यों चला, क्योंकि अगर वो जानते तो भारत में हिंदुओं के खिलाफ करने वाले पादरियों से नहीं मिलते। वो अंतिम यात्रा महबूबा मुफ्ती और फारूक जैसे, जिनका बयान अगर 10 साल का देख लिया जाए तो देश को तोड़ने वाला बयान रहा है, आतंकवादियों के समर्थन में रहा है। इसलिए राहुल जी को खुद नहीं पता है। उन्होंने एक जो कहिए कि एडवेंचरस यात्रा कर ली टी शर्ट पहन करके, और उनके लोग कह रहे हैं जाड़ा में चल रहे हैं टी शर्ट पहन करके। यात्रा का मकसद विहीन उनको खुद मालूम नहीं। मैं समझता हूं कुमार विश्वास बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, प्रोफेसर हैं। वो किस, अगर मैंने देखा नहीं है, मैं देखने के बाद बयान पर कुछ टिप्पणी करूं, क्योंकि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि कुमार विश्वास जैसे व्यक्ति भी आरएसएस पर इस तरह की टिप्पणी कर सकते हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।